Hello everyone, welcome to WsCube Tech, myself Deep और हम लोग पढ़ रहे हैं C Programming. फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Operator Precedence की और Associativity की। तो प्रीवियस वीडियोस में हमने ये देखा था कि what is operators and वो कैसे काम करते हैं, उनको कैसे अप्लाई करना है और क्या-क्या सिचुएशन में वो किस तरह से बिहेव करते हैं। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Precedence की और Associativity की। तो आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये Precedence क्या है और Associativity क्या है। तो चलिए इसको एक फटाक से देखते हैं कि ये एक्चुअली में क्या होते हैं और इनकी एक्चुअली में क्या इंपॉर्टेंस है। ठीक है, तो दोस्तों हमारे पास सी में जितने भी ऑपरेटर है वो तीन तरह के होते हैं। यूनरी होंगे जिसको काम करने के लिए एक वैल्यू चाहिए, और दूसरा होता है बाइनरी ऑपरेटर जिसको वर्क करने के लिए दो ऑपरेंट या दो वैल्यू चाहिए होगी। तीसरा होता है टर्नरी जो कि एक ही है, जिसको हम लोग कंडीशनल भी बोलते हैं, उसको काम करने के लिए तीन ऑपरेंट की रिक्वायरमेंट होती है। तो क्या हो जब हमारे एक्सप्रेशन बहुत बड़े हो, ठीक है, उस केस में क्या हो और उस केस में पहला कौन सा ऑपरेटर चलेगा, बाद में कौन सा चलेगा, हम लोग उसी की बात कर रहे हैं। तो हम लोग पहले देख लेते हैं कि Precedence and Associativity ये एक्चुअली में क्या काम करती है। ठीक है, तो Precedence आपको ये बताएगा कि अगर आपका एक्सप्रेशन के अंदर दो या दो से ज़्यादा ऑपरेटर आ रहे हैं, दो या दो से ज़्यादा ऑपरेटर आ रहे हैं, तो उस केस में कौन सा ऑपरेटर पहले चलेगा। मीन्स फॉर एग्जांपल मैं आपसे लेता हूँ एग्जांपल कि आपने लिखा है, सपोज कीजिएगा इंटीजर ए और आपने लिखा a equal to two plus three into five. तो दोस्तों इस एक्सप्रेशन के अंदर आपके पास में दो ऑपरेटर आ रहे हैं या फिर इससे ज़्यादा भी आ सकते हैं। जब हमारे पास दो या दो से ज़्यादा ऑपरेटर आ रहे हैं तो क्वेश्चन ये डाउट आता है कि इसको सॉल्व कैसे करें। मतलब इसको सॉल्व करने के दो तरीके हो सकते हैं कि पहले तो हम लोग प्लस परफॉर्म करें, ठीक है, और उसके बाद में हम लोग मल्टीप्लाई परफॉर्म करें, या पहले हम लोग मल्टीप्लाई परफॉर्म करेंगे और उसके बाद में प्लस परफॉर्म करेंगे। तो इसकी दो सिचुएशन हो सकती है। अब हमारे पास में डाउट ये रहता है कि ये वाला इक्वेशन इसको ये ऐसा पड़ेगा कंपाइलर या ऐसा पड़ेगा। तो ये Precedence आपकी यही प्रॉब्लम को सॉल्व करता है कि कौन सा ऑपरेटर पहले सॉल्व होगा, पहले किसको सॉल्व किया जाएगा, बाद में किसको सॉल्व किया जाएगा। ये जो कॉन्सेप्ट है ऑपरेटर का, उसी को हम लोग कहते हैं Operator Precedence. ठीक है, जबकि Associativity ये कहती है कि अगर आपके पास में दो या दो से ज़्यादा ऑपरेटर है और दोनों की Precedence बराबर है, ठीक है, तो फिर पहले कौन सा रन होगा। मतलब यहाँ पर हम लोग बात करें तो हम लोग कहते हैं कि सर अकॉर्डिंग टू मैथमेटिक्स ये गलत है, इस इक्वेशन को हम लोग ऐसा सॉल्व नहीं कर सकते हैं, ये इक्वेशन सॉल्व होगी क्योंकि मल्टीप्लाई की जो Precedence होती है दोस्तों वो प्लस से ज्यादा होती है। तो ये हायर Precedence ऑपरेटर है और ये लोअर Precedence ऑपरेटर है। तो सी ये कहता है कि जो हायर Precedence ऑपरेटर है, चाहे वो कहीं भी आए, ऐसा नहीं कि वो शुरू में आए, चाहे वो कहीं भी आए, तो पहले हायर Precedence ऑपरेटर को सॉल्व किया जाएगा, देन लोअर Precedence ऑपरेटर को सॉल्व किया जाएगा। मतलब ये इक्वेशन हमारा कंपाइलर इस वे से सॉल्व करेगा। ठीक है, एक बार सॉल्व करके दिखाता हूँ कि क्या आंसर आता है।
इसका मतलब है कि Precedence ये बोलता है, अगर मैं बता दूं कि Precedence सी के अंदर ऐसी है कि इसकी Precedence हाई है, हाई Precedence, ठीक है, और इसकी जो Precedence है वो इससे थोड़ी सी लो है, लो Precedence, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू सी Precedence ये कहेगा, Precedence रूल, कि भाई जो हायर Precedence ऑपरेटर है उसको पहले सॉल्व करो, तो पहले ये सॉल्व होगा और ये बनेगा थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन। अब ये इक्वेशन कुछ ऐसी बन जाएगी। नाउ अब आप इसमें क्या ऐड कर सकते हैं, फिफ्टीन के अंदर दो ऐड कर सकते हैं, तो आपका आंसर आ जाएगा सेवनटीन। अब ये जो सेवनटीन आया है ये जाएगा ए में, तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी सेवनटीन। अगर मैं ए की वैल्यू को प्रिंट करता हूँ, प्रिंट एफ परसेंट डी ए, तो हमें आंसर क्या मिलने वाला है, सेवनटीन मिलने वाला है। ये होती है हमारा Precedence का रूल, ठीक है। अब क्वेश्चन आता है यहाँ पर कि Associativity क्या बताती है। Associativity ये कहती है कि अगर हमारी इक्वेशन में, जैसे कि ये हो गया ए, ठीक है, अगर हमारी इक्वेशन में जैसे कि two plus three plus four, दो या दो से ज़्यादा ऑपरेटर है, दो या दो से ज़्यादा ऑपरेटर है तो, और उनकी Precedence भी सेम है, जैसे कि यहाँ पर दोनों इनकी Precedence सेम है। अगर मैं यहाँ पर माइनस का काम में लूँ दोस्तों तो भी इनकी Precedence सेम है, ठीक है। इसका मतलब प्लस की और माइनस की जो Precedence होती है वो सेम होती है। तो जब हमारे पास में सेम Precedence के दो ऑपरेटर आ जाए तो तब कौन सा सॉल्व करे पहले, तो यहाँ पर काम करता है Associativity रूल। तो Associativity ये कहती है या तो आप इस इक्वेशन को लेफ्ट से राइट में सॉल्व करेंगे या राइट से लेफ्ट में सॉल्व करेंगे। तो सभी ऑपरेटर की Precedence और Associativity दे रखी होती है, वो कंपाइलर में पहले से फाइनल होती है, हमें उसको समझना और याद करना होता है, उसके अकॉर्डिंग ही हमारा कंपाइलर को सॉल्व करता है। फॉर एग्जाम्पल Precedence ये कहता है कि हायर Precedence वाला ये होता है हायर Precedence, ये होता है लोअर Precedence. अब यहाँ पर precedence table ये कहती है सी की कि दोनों की Precedence बराबर है, तो वो कहता है अगर दोनों की Precedence बराबर है तो इस केस में आप लोग लेफ्ट टू राइट चलेंगे। हाँ, कुछ ऐसे भी होते हैं जहाँ हम लोग राइट से लेफ्ट चलते हैं, लेकिन यहाँ पर जो है, जो इक्वेशन मैंने लिखी है उसके अकॉर्डिंग हम लोग लेफ्ट से राइट चलेंगे। इसका मतलब पहले ये सॉल्व किया जाएगा, टू प्लस थ्री कितना फाइव हुआ, ठीक है, देन ये वाला फोर माइनस किया जाएगा, तो आंसर क्या है वन। अब ये जो वन है वो पुट किया जाएगा, ठीक है। तो ये होती है Associativity. तो दोस्तों दोनों ही कॉन्सेप्ट अच्छे हैं, दोनों ही कॉन्सेप्ट सही है, अपनी अपनी जगह पर सही है, ये एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट नहीं है। ऐसे पहले तो हमें Precedence देखनी होती है, Precedence वाला रूल पहले अप्लाई करना होता है, और Precedence रूल अप्लाई नहीं हो पा रहा है क्योंकि दोनों की Precedence सेम है, उस केस में Associativity की इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है। तो यहाँ हम लोग Associativity काम में ले रहे हैं, लेफ्ट से राइट, और कुछ ऑपरेटर होते हैं जो कि राइट टू लेफ्ट भी चलते हैं। तो दोस्तों हमारे पास अभी तक हमने जितने भी ऑपरेटर पढ़े हैं, अर्थमेटिकल के अंदर हमने पाँच छः पढ़े हैं, ठीक है, रिलेशनल के अंदर पाँच छः पढ़े हैं, बहुत सारे हमारे पास ऑपरेटर आ चुके हैं अभी तक, सबकी Precedence अलग है, ओके, और हो सकता है सबकी किसी की सेम भी हो जाए, सबकी Associativity रूल भी सबका अलग अलग है, ठीक है। तो ये आपके अकॉर्डिंग फाइनल नहीं हो रहा, एक प्रोग्रामर के अकॉर्डिंग फाइनल नहीं होता कि भाई इस Associativity रूल क्या है या फिर Precedence क्या है, ये हमारे पास कंपाइलर में ऑलरेडी है। अब क्वेश्चन ये आता है कि ये बहुत बड़ी टेबल आने वाली है और वो आपको याद भी होनी चाहिए, इसके बिना आप लोग काम नहीं कर पाएंगे। तो अगर आप उससे बचना चाहते हैं, मतलब आप वो जो कंपाइलर के जो Precedence है, चलो मैं आपको दिखाता हूँ एक बार, है ना। ये है वो टेबल दोस्तों, जहाँ ये बता रखा है कि सबसे ज़्यादा Precedence होती है डॉट की, फिर होती है ब्रैकेट्स की, देन हमारे पास में इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट, फिर यूनरी माइनस प्लस, ठीक है, फिर बिटवाइज, ये सारे यूनरी हो गए हैं ना। फिर इसके बाद में हमारे पास आता है मल्टीप्लाई डिवाइड और मॉडुलस की, देन हमारे पास आता है एडिशन सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन, नहीं सॉरी एडिशन सब्ट्रैक्शन की, ठीक है, और ये कॉन्केटिनेशन की, फिर लेफ्ट शिफ्ट राइट शिफ्ट। तो ये होती है Precedence. ऐसे हमारे पास सबकी दे रखी है। ये बहुत बड़ी टेबल है, ये आपको शायद हो सकता है कि वीडियो में अच्छे से क्लियर ना हो तो आप नेट पर जाकर चेक कर सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा बड़ी टेबल है। तो यहाँ पर कुछ Precedence दे रखी है, आपको याद होना चाहिए, और साथ में Associativity दे रखी है कि अगर यहाँ पर दोनों ही साम आ गए, अगर ये सारे ऑपरेटर जो कि सेम Precedence के हैं, अगर ये ऑपरेटर आ गए हैं तो पहले कौन सा सॉल्व करेंगे, तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे लेफ्ट टू राइट। मान लेते हैं ये सारे ऑपरेटर एक ही इक्वेशन में आ रहे हैं जिनकी Precedence सेम है, तो हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, राइट टू लेफ्ट। ये यूनरी वाले हमेशा राइट टू लेफ्ट सॉल्व होता है, ठीक है। और मल्टीप्लिकेशन और डिवाइड और मॉडुलस अगर एक ही इक्वेशन में आ गए तो हम लोग उसको लेफ्ट से राइट सॉल्व करेंगे। एडिशन और सब्ट्रैक्शन अगर एक ही इक्वेशन में आ रहे हैं तो हम लोग लेफ्ट से राइट सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों ये टेबल बहुत बड़ी है, आपको हो सकता है पूरी दिखाई भी ना दे, इसके अलावा भी काफ़ी है हमारे पास में। तो यहाँ पर ये जो टेबल याद करनी पड़ती है दोस्तों, ये आपको समझनी पड़ेगी, ये हमारे सी के अंदर ऑलरेडी होती है और सी का जो कंपाइलर है उसके अकॉर्डिंग ही वर्क करता है। तो मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ कि अगर हमें इस चीज़ से बचना है, ठीक है, अगर हमें इतना याद नहीं करना चाहते हैं तो हम लोग कैसे Precedence फाइनल करें या हम लोग कैसे फाइनल करें कि हमारा ऑपरेटर पहले कौन चलेगा बाद में कौन चलेगा, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग मेहनत कर रहे हैं यहाँ पर। और मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, ठीक है। सपोज करो कि मेरे पास कोई इक्वेशन लिखी हुई है इस तरह से, two plus three into four, तो अकॉर्डिंग टू Precedence ये वाला मल्टीप्लिकेशन पहले सॉल्व होगा, लेकिन आपको चाहिए कि नहीं यार मुझे तो प्लस पहले सॉल्व करवाना है, तो आप यहाँ पर ब्रैकेट का यूज कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर ये जो ब्रैकेट्स है, तो ब्रैकेट की Precedence सबसे हाई होती है ना, इन तीनों में से एक, दो और ब्रैकेट तीन है ना, तीन ऑपरेटर है, तो सबसे ज़्यादा Precedence ब्रैकेट की होती है, तो पहले ब्रैकेट सॉल्व होगा। अब यहाँ पर थ्री इंटू फोर नहीं होगा, पहले पहले होगा टू प्लस थ्री। अब ये इक्वेशन कैसे सॉल्व होगी, ये होगी फाइव इंटू फोर, ठीक है, यहाँ से आएगा ट्वेंटी और ट्वेंटी जाएगा ए में। इसका मतलब है कि अगर हम लोग चाहते हैं कि हमारे अकॉर्डिंग इक्वेशन बने, हमारे रूल के अकॉर्डिंग इक्वेशन चले, तो आपको एडिशनली ये ब्रैकेट पुटअप करने होते हैं। हाँ, Precedence और Associativity तब काम में आती है जब आपको आपने क्लियरली नहीं बताया कि पहले क्या सोल्व होगा, पहले बाद में कौन सा सॉल्व होगा। जैसे कि यहाँ पर अगर मैं इसको हटा दूं तो यहाँ पर मैंने कुछ ही नहीं नोटिफाई किया है कि यार पहले कौन सा सॉल्व होगा बाद में कौन सॉल्व होगा। तो हमारा कंपाइलर यहाँ पर सॉल्व करने के लिए Associativity या Precedence का रूल अप्लाई करेगा। तो पहले तो यहाँ पर Precedence रूल अप्लाई करते हैं हम लोग, क्या वो लागू वैलिड है या नहीं है। तो Precedence रूल कहता है यस ये वैलिड है और पहले ये मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो according to precedence rule multiply को पहले सॉल्व करेंगे ट्वेल्व, फिर इसको बाद में ऐड करेंगे, ठीक है, टू। तो आंसर कितना आ जाएगा भाई, आंसर आ जाएगा फोर्टीन, फोर्टीन आ जाएगा ए की वैल्यू। हाँ, आप चाहते हैं कि नहीं सर हमारे अकॉर्डिंग इक्वेशन चले, तो आपको एडिशनली ब्रैकेट ऐड करने पड़ते हैं इक्वेशन में, जो कि ज़्यादा अच्छा है। तो Precedence पर या तो आप Precedence को याद कर लें और उसके अकॉर्डिंग आप लोग उसको इक्वेशन को लिख लें, या इतना याद करने के बजाय आप लोग ब्रैकेट ही लगा लेना यार, ताकि आपके पास में इश्यू ही नहीं आए, क्रिएट ही नहीं हो, दिक्कत ही नहीं हो, ठीक है। जैसे कि ये इक्वेशन को देखते हैं सॉल्व, जैसे मैंने लिखा ten divide by two multiply three. अब अगर आपको इसकी Precedence नहीं पता और Associativity रूल नहीं पता तो आप इसको सॉल्व कैसे करेंगे, मतलब आपको पता ही नहीं होगा कि इसका रिजल्ट क्या आने वाला है, क्योंकि डिवाइड की और मल्टीप्लाई की Precedence सेम होगी, ठीक है। तो अब अब आप पहले कौन सा अप्लाई करेंगे, बाद में कौन सा अप्लाई करेंगे, तो आपको पता होना चाहिए Associativity लेफ्ट टू राइट है, राइट टू लेफ्ट है, बहुत कंफ्यूजन होती है दोस्तों। तो अगर आप सेफर साइड चलना चाहते हैं और अगर आप चाहते हो कि आपको सब कुछ क्लियर रहे, तो आप सिर्फ इतना सा पुट कर दीजिएगा, तो ये पहले ऑपरेटर सॉल्व होगा। और अगर आपने ये पुट किया है दोस्तों, इस तरह से पुट किया है, तो पहले ये सॉल्व हो जाएगा। तो क्यों हम लोग कंट्रोल अपना कंपाइलर को दे दें, क्यों ना हम अपना इक्वेशन का कंट्रोल अपने हाथ में रखें, और जितना हमारे हाथ में होगा हम लोग उतने ही बेहतर प्रोग्राम लिख सकते हैं, ताकि हमें पता रहता है कि हमारे पास में क्या इक्वेशन हम लोग अप्लाई कर रहे हैं और उसका क्या बिहेवियर आने वाला है। और अगर आप ब्रैकेट अप्लाई नहीं करना चाहते हैं तो आपको Precedence और एसोसिएटेड रूल आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए, क्योंकि आपकी इक्वेशन उसी के बेस पर रन होने वाली है। तो दोस्तों ये तो था हमारा एसोसिएटिव और Precedence के अकॉर्डिंग। अब मैंने आपको जो एग्जांपल दिया है वो अर्थमेटिकल के लिए दिया है, क्योंकि अगर मैं एक ही को ऑपरेटर के लिए आपको एक एग्जांपल देने लग गया तो हमारे पास वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा, क्योंकि ऑपरेटर दोस्तों हमने करीबन तीस से चालीस ऑपरेटर पढ़ लिए हैं छोटे छोटे से, तो सब पर एग्जाम्पल देना मुश्किल है और सबके कॉम्बिनेशन बनाना बहुत मुश्किल हो जाएगा, बहुत हज़ारों कॉम्बिनेशन बन जाएंगे यहाँ पर। तो हम लोग कुछ छोटे मोटे एग्जाम्पल देख रहे हैं, ठीक है। चलो एक और एग्जाम्पल देख के देखते हैं कि माना कि हमारे पास कोई वेरिएबल ए, माना कि कोई वेरिएबल ए है, फिर आपने लिखा टू प्लस थ्री, ठीक है, और आपने लिख दिया less than less than five, five को मैं अच्छे से लिखता हूँ नाउ। अब यहाँ पर दो ऑपरेटर हैं, एक प्लस है एक लेस देन है। अब आपका डाउट आएगा कि सर पहले कौन सा सॉल्व होता है, तो आपको पता होना चाहिए Precedence के अकॉर्डिंग क्या होगा और आप क्या चाहते हो।
तो अगर आपको पता है कि पहला कौन सा सोल्व होगा, नहीं पता, क्यों? क्योंकि आपको ये रूल आपको याद नहीं होगा। अगर आपको रूल याद है तब आप कह सकते हो कि सर एडिशन बाय डिफॉल्ट पहले सॉल्व होता है, ठीक है, एडिशन पहले सॉल्व होगा, बाद में ये सॉल्व होगा। तो ये कैसे सॉल्व होगा? Two plus three five, five less than five, क्या आएगा? फॉल्स। क्या आएगा? फॉल्स। फॉल्स बोले तो जीरो, ठीक है, जीरो बोले तो ए की वैल्यू क्या हो गई? जीरो हो चुकी है। अब आप मान लीजिए आपको थ्री लेस देन फाइव पहले करना था, लेकिन आप लोग कर नहीं पा रहे हो, तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। आप बस यूँ कीजिएगा कि आपको अगर ये वाला ऑपरेशन पहले करवाना है तो आप ब्रैकेट लगवा दीजिए, ब्रैकेट लगाएंगे तो ब्रैकेट पहले सॉल्व होंगे। तो अब ये है three less than five, true या फॉल्स? ट्रू। ट्रू बोले तो वन, वन प्लस टू थ्री, अब ए की वैल्यू क्या हो जाएगी? थ्री। तो ये इक्वेशन कुछ ऐसे बन जाएगी, इसका आंसर आएगा वन, देन इसमें टू ऐड करेंगे, ये आंसर आएगा थ्री, और थ्री हमारा ए में स्टोर हो जाएगा। तो ज़्यादा अच्छा यही है कि Precedence पर और Associativity पर हम लोग डिपेंड ना करें, ज़्यादा अच्छा रहता है दोस्तों, क्योंकि ये कंपाइलर टू कंपाइलर भी काफ़ी बार देखा गया है कि ये वेरी करती है। तो क्यों हम लोग इसको अपने प्रोग्राम का कंट्रोल कंपाइलर को दें? प्रोग्राम तभी अच्छा बनेगा जब उसका सारा कंट्रोल हमारे हाथ में रहेगा। तो इक्वेशन को हम लोग लिखेंगे, हमारे अकॉर्डिंग इक्वेशन चलनी चाहिए, तो हम लोग सिर्फ ब्रैकेट का यूज़ करना है और कुछ यूज़ नहीं करना है। बहुत ईजी कॉन्सेप्ट है, बड़े मज़ेदार कॉन्सेप्ट है। आप प्रोग्राम जब इस तरह से हैबिट डाल देंगे तो आपके प्रोग्राम का जो आउटपुट है, बिहेवियर है, वो आपको पता रहने वाला है। आपको पता है कि ये क्या जनरेट करेगा और किस तरह से जनरेट करेगा। तो आई होप आपको ये Precedence और Associativity रूल को पता हो गया होगा, ठीक है। तो इस video में हम लोग केवल इतनी ही बात करेंगे। नेक्स्ट video में हम लोग कुछ और देखेंगे कि भाई हमारे पास में एक कॉन्सेप्ट आता है, जब इक्वेशन हम लोग फिर ऑपरेटर लगाते हैं तो एक और कॉन्सेप्ट आएगा जिसका नाम है टाइप कास्टिंग। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video टाइप कास्टिंग के अंदर। आज के इस video में केवल इतना ही, तब तक के लिए थैंक यू।